हाय दोस्तों, Sai is here back with another interesting and most important video. इस वीडियो में जो है मैं आपसे बात करने वाला हूँ hard disk के सारे के सारे प्रॉब्लम्स कैसे फिक्स करने हैं। जी गाइस, इस वीडियो में बंच ऑफ प्रॉब्लम्स को इकट्ठा करके लेके आया हूँ, जिसमें मैं आपको हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताऊंगा, प्रैक्टिकली करके दिखाने वाला हूँ। और एक इंपॉर्टेंट बात, आपको प्रॉब्लम्स डिफरेंट डिफरेंट आ सकती है। लाइक किसी का अगर hard disk इंटरनली है, मतलब उसको पीसी में यूज करे जा रहे हो ओएस बूट करने के लिए, तो वहां पर आपका पीसी बूट नहीं होगा, मतलब ब्लैंक सा स्क्रीन आ जाएगा, उसके आगे नहीं बढ़ेगा। या फिर अगर आप सेकेंड प्रॉब्लम ऐसा हो सकता है कि आप जो है एक्सटर्नली यूज कर रहे हो अपने hard disk को, तो अचानक से जो है वो कनेक्ट ही नहीं हो रहा है, ये सेकंड प्रॉब्लम हो सकता है। थर्ड प्रॉब्लम, आपने hard disk को रखा है सिर्फ स्टोरेज के लिए, मतलब उसको बहुत टाइम तक आपने यूज नहीं करा है और उसके बाद जब लगा रहे हो तो वो तो शो ही नहीं हो रहा है। उसके बाद नेक्स्ट प्रॉब्लम ऐसा हो सकता है कि आपका hard disk गलती से गिर गया हो, मतलब फिजिकल डैमेज हुआ हो, बाय मिस्टेकली हुआ है बट हो गया है, तो उसको कैसे फिक्स करना है। और उसके बाद लास्ट, हमने सारे प्रॉब्लम्स को कवर कर लिया, लेकिन एट the last फिर भी रिपेयर हुआ नहीं हमारा hard disk, तो फाइनल सोल्यूशन क्या रहेगा इसका? डेटा को 100% रिकवर तो नहीं कर सकते हैं, बट हाँ 99% चांसेस है कि आपका डेटा रिकवर हो सकता है अगर उसमें अंदर एक पार्ट को कुछ ना हुआ हो तो। वो क्या है, कैसे है, हर चीज़ मैं आपको बताऊंगा, डिटेल में कवर करूंगा, लेकिन वीडियो का एक भी पार्ट स्किप मत करना। ये एक वीडियो देख लो, आपके सारे प्रॉब्लम्स इसमें कवर करने वाला हूं। दूसरा किसी बंदे का वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं without any wasting of time, let's begin. तो चलो गाइज, यहाँ पर हम स्टेप्स को बेसिक से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो देखो, अगर आपका hard disk इंटरनल है किसी पीसी के अंदर, लैपटॉप के अंदर का, तो भी, अगर आपका जो hard disk है वो एक्सटर्नल भी है तो भी, तो प्रोसेस सेम है। क्या करना है देखो, सबसे पहले तो आप अपने hard disk को ना बाहर निकालो, या फिर आपका लैपटॉप होगा तो उसको ओपन करो। hard disk को बाहर मत निकालो, लैपटॉप को ऑन करो, अपने पीसी को ऑन करो और अपने hard disk के पास ना ध्यान से सुनो, आपके hard disk में से कोई ज़्यादा आवाज़ तो नहीं आ रही है, वो पहले आपको नोटिस करना है। मतलब जब ऑन कर रहे हो अपने सिस्टम को, जब आप एक्सटर्नली कनेक्ट कर रहे हो या फिर अपने पीसी के इंटरनल में होगा तो जब ऑन कर रहे हो तो hard disk ना स्मूथली रन करता है। ऐसा नहीं कि आवाज़ नहीं आता hard disk में से, बहुत कम अननोटिसेबल आता है वो आवाज़, लेकिन बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रहा है, लाइक चिक चिक क्लिक क्लिक ऐसा आवाज़ बाहर बहुत आ रहा है, चिक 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 ऐसा कर रहा है कि बहुत ज़्यादा प्रेशर गिर रहा है लोड होने के लिए, ऐसा आवाज़ आ रहा है, तो आपको hard disk खोलना पड़ेगा पूरा, hard disk के अंदर दिक्कत है। लेकिन ऐसा कोई भी आवाज़ें नहीं आ रही है आपके hard disk में से, तो आप एक काम कर सकते हो, hard disk को बाहर निकालो। यहाँ पर आप जो है ब्रश लेके यहाँ पे पेट्रोल या फिर थिनर होता है, इसको मार के आप क्लीन कर सकते हो। थिनर बोले तो एक टाइप का स्पिरिट, जब हम इंजेक्शन वगैरह लेते हैं वो स्पिरिट का कॉटन लगाते हैं ना, वैसा टाइप का एक अल्कोहल टाइप का यहाँ पे डाल के घिस सकते हो। जो पिंस दिख रहे हैं ना पित्तल के, वो पिंस कार्बन वगैरह चढ़ा होगा तो उन पिंस को क्लीन करो, ठीक है, पिंस को आप क्लीन कर सकते हो। स्टेप 2, अगर क्लीन करने के बाद कनेक्ट करो फिर भी कनेक्ट नहीं हो रहा है तो अब hard disk को ही ओपन करो। तो hard disk को ओपन करते टाइम बहुत सावधानी बरतनी पड़ती है भाई, बहुत बहुत ज़्यादा सावधानी है। क्या है, ध्यान से देखो। सबसे पहले अपने hard disk के ऊपर के पूरे स्क्रूज उतार लो, जैसे मैंने उतार लिए हैं, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पर आपको ओपन करने के बाद यहाँ पर अगर आप देखोगे, इसको बोलते हैं हेड, जो मैंने अपने उंगली से पकड़ा है। ये हेड जो है इस पोजीशन में होना चाहिए जिस पोजीशन में अभी आपको दिख रहा है, क्योंकि जब hard disk जो है बंद होता है ना, शटडाउन होता है, तो वो जो है वो लास्ट वाले पोजीशन पे होता है। लेकिन अगर hard disk जाम होता है, अगर hard disk में से क्लिक क्लिक चिक चिक आवाज़ आ रही है, तो मतलब ये जो आप हेड देख रहे हो ना, ये कुछ इस जगह पे हो जाता है, या फिर इधर बीच में आ जाता है, या फिर उस डिस्क के बीच वाले गोले को चिपक जाता है। तो उससे क्या होता है कि वो उधर इधर नहीं हो रहा है, वो फंस गया है। आपका जो हेड है वो फंसा हुआ है, इसलिए आपका हेड उस इनिशियल पोजीशन में जाने की कोशिश करता है, तो क्लिक क्लिक चिक चिक आवाज़ करता है और बूट नहीं करता है आपका विंडोज़ जो भी है, या फिर एक्सटर्नली कनेक्ट नहीं होता है। तो आपको करना क्या है, इस तरह से आप अपना जो कोई भी टेस्टर वगैरह होगा इस तरह से रख सकते हो, और इस वाले जो हेड को है धीरे से सरकाना है एकदम इनिशियल पोजीशन पे, अगर ऐसा फंसा होगा तो, ठीक है। आपको डिस्क को घुमाते घुमाते इनिशियल पोजीशन पे लाना है, कोई प्रेशर नहीं देना है हेड पे, बहुत ध्यान से करना है इस तरह से, एकदम धीरे धीरे एकदम स्मूथली हैंडल करना है इसको। इसके इनिशियल पोजीशन पे आ गया तो बस काम खत्म, छोड़ दो। और उसके बाद आप जो है यहाँ पर डिस्क के ऊपर जो है एक बार फूक मारो, कोई डस्ट पार्टिकल होगा तो डिस्क के ऊपर, और उसके बाद आप अपने hard disk को पैक कर सकते हो। और उसके बाद फिर से hard disk को लगा के देखो, आपका hard disk जो है चालू हो जाएगा। ये था सेकेंड वाला जो प्रॉब्लम है वो, ठीक है। अब याद रखना, अपना जो स्क्रू ड्राइवर है, आपका जो भी ओपनर है टूल, याद रखिए कि वो टूल बिल्कुल उस डिस्क के ऊपर टच ना हो। अगर गलती से भी उस डिस्क के ऊपर स्क्रैच वैच गिरा ना, आपका डेटा चला जाएगा पूरा, मतलब काम नहीं करेगा, फेंकना पड़ेगा आपका hard disk. ओके, उसके बाद हम चलते हैं तीसरे प्रॉब्लम के ऊपर। तीसरा प्रॉब्लम जैसे कि आप देख सकते हो, ये इसको बोलते हैं हेड, जो मेरे हाथ में पकड़ा है। अब ये हेड मैंने ओपन क्यों करा है, क्योंकि ये नेक्स्ट प्रॉब्लम है। आपने जो है hard disk जो है फूक मार के पैक करके लगाया, फिर भी अगर कनेक्ट नहीं हो रहा है, फिर भी शो नहीं कर रहा है, फिर भी बूट नहीं कर रहा है, तो आपको ये हेड को बाहर निकालना पड़ेगा। और हेड के पास एंडिंग में आप ध्यान से देखोगे, यहाँ पे चिप्स होते हैं, दो लेज़र चिप्स होते हैं यहाँ पर, अगर ध्यान से देखोगे तो। अब यहाँ पर क्या होता है कि ये चिप्स अगर उड़ गए, मतलब घिस घिस के हो गया या फिर कुछ फिजिकल डैमेज हो गया, टूट गए, ये चिप्स होते हैं यहाँ पर, एकदम बारीक से दिखते भी नहीं है भाई। और वो चिप्स देख पा रहे हो, मैं निकाल के उखाड़ के दिखा रहा हूँ, ये चिप्स अगर टूट गए ना तो ये ही है वो जो रीड और राइट करते हैं आपके डिस्क के ऊपर, और वो टूट जाएंगे तो भाई ऑब्वियसली बात है कि वो रीड भी नहीं करेगा और राइट भी नहीं करेगा, आपके डिस्क के ऊपर कोई भी पढ़ नहीं पाएगा। तो ये चिप्स जो है एकदम बारीक से वायर के पत्ते से कनेक्टेड होते हैं, वो यहाँ तक आते हैं वो। तो अगर वो टूट जाएंगे तो आपको ये पूरा हेड ही बदलना पड़ेगा, और हेड सेपरेटली तो पॉसिबल नहीं है मिलना ऐसे, मतलब मुश्किल है बहुत। तो आपको पूरा दूसरा hard disk ही खरीदना पड़ेगा, उसके बाद इस हेड को चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये है लास्ट सॉल्यूशन।
अब एक और चीज़ देखो, हमेशा एक चीज़ याद रखो, आपका हेड जो है ना वो ख़राब वही चीज़ होती है अगर आपका hard disk नीचे गिर गया हो, या फिर बहुत टाइम के बाद आपने अपना hard disk बाहर निकाला हो, या फिर बहुत ज़्यादा रनिंग है, बहुत रीड एंड राइट का काम करते हो आप, तब वो हेड ख़राब होता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट प्रॉब्लम के ऊपर आते हैं। नेक्स्ट क्या प्रॉब्लम हो सकता है, इसको बोलते हैं यहाँ पर आपका पीसीबी बोल सकते हो या फिर इसका मदरबोर्ड बोल सकते हो, ठीक है। इसके अंदर आपको जो है काफ़ी चिप्स देखने को मिल जाएंगी, आईसीज देखने को मिल जाएंगी, जो कि रीड राइट में हेल्प करते हैं पूरा। तो यहाँ पर क्या होता है कि कभी कभी कोई कंपोनेंट जल जाता है। ध्यान से देखना, यहाँ पर कोई कंपोनेंट वंपोनेंट जला तो नहीं है, ध्यान से देखो। यहाँ पर अगर कोई कंपोनेंट नहीं जला है तो यहाँ पर नेक्स्ट चीज़ ऑब्जर्व करनी है आपको, पीसी के ऊपर कोई कार्बन तो नहीं चढ़ा है, मतलब वहाँ पे ऐसा पाउडर पाउडर सा कुछ डस्ट जैसा होगा तो आपको थिनर या फिर पेट्रोल मार के क्लीन करना पड़ेगा। और याद रहे सब कुछ सूखने देना है, जब मारते हो थिनर पेट्रोल कुछ भी सूखने आए चाहिए वो पूरा। क्लीन करो, फिर से फिटिंग करो, सब क्लोज करो और लगा के देखो आपका एक्सटर्नल कनेक्ट हो रहा है कि नहीं, या फिर आप इंटरनल में हो तो आपका विंडोज़ बूट कर रहा है कि नहीं, चेक करना पड़ेगा आपको। तो इस तरह से आपको एक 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 प्रॉब्लम को चेक करते हुए आगे बढ़ना है, ठीक है। तो ये पीसीबी वाला प्रॉब्लम तो बहुत कम आता है, ज़्यादातर ये हेड का रिलेटेड इशू आता है। एक तो हेड जाम हो जाता है, या फिर हेड में के पिंस टूट जाते हैं, जो कि चिप्स होते हैं ना, लेज़र चिप्स एकदम बारीक वाले वो। तो आपका डिवाइस गिरा होगा तो वो चिप्स टूटते हैं तब खराब होते हैं। और हेड जाम कब होता है, जब आपका hard disk रखा रखा बहुत टाइम से वैसे ही रखा हुआ है तो हेड आपका जो है जाम होता है। जो स्टोरेज के लिए हमेशा के लिए थोड़े बहुत सालों तक रख देते हैं साइड में, उसमें डाटा डाल के, तो उनका हेड जाम होता है। तो मैंने आपको हेड को कैसे उसके इनिशियल पोजीशन पे लाना है वो मैंने आपको बता दिया। वो करोगे तो आपको जो है hard disk फिर से चालू हो जाएगा। और हो सकता है कि मे बी आपका hard disk फिर से जाम हो, तो थोड़ा दिन इसको बीच बीच में निकाल के यूज़ किया करो अपने hard disk को, नहीं तो आपने डेटा डाल दिया और बाजू में फेंक दोगे तो hard disk का हेड जाम होता है, क्योंकि वो मैकेनिकल पार्ट है ना, तो मूवमेंट रहेगा तो फ्रीली वर्क करेगा, नहीं तो जंग खाए जैसा वो रुक जाएगा। तो ये चीज़ नोट डाउन करना। उसके बाद नेक्स्ट मैंने आपको बता दिया है कि अपना hard disk जो है, आपका hard disk नीचे वगैरह गिरा होगा तो उसमें जो है चिप्स होते हैं ना, लेज़र चिप्स जो हेड होते हैं, वो टूट जाएंगे तो फिर कुछ कर नहीं सकते उसके लिए, फिर वो हेड चेंज करना पड़ेगा, और हेड अपन चेंज नहीं कर सकते, उसके लिए जो है आपको पूरा दूसरा hard disk खरीदना पड़ेगा और उसमें का हेड आपको लगाना पड़ेगा। ये दूसरा सोल्यूशन है, मतलब लास्ट सोल्यूशन यही बचता है, क्योंकि अब बाहर ये हेड बिकते नहीं है, तो आपको दूसरा सेम जीबी का hard disk खरीद के उसमें का हेड निकाल के इसमें हेड के अंदर डाल दोगे तो वो डिस्क जो है रीड करेगा, मतलब आपका रिकवर कर सकते हो डेटा, पूरा डेटा आपका सेफ रहता है इस डिस्क के अंदर, आपका डिस्क खराब नहीं होता है, बाकी पार्ट्स खराब होते हैं। पीसीबी के ऊपर आपका कार्बन लग सकता है, पीसीबी खराब हो सकती है, कोई कंपोनेंट जल सकता है, या फिर हेड खराब हो सकता है, लेकिन आपका डिस्क सेफ ही रहता है भाई। 99% चांसेस है कि आपका डेटा सेफ ही रहता है। तो आपको खोलते टाइम ध्यान रखना है कि डिस्क के ऊपर कोई स्क्रैच ना पड़े, कुछ ना हो, और डिस्क के ऊपर कोई कचरा होगा तो फूक मारो उसको, किसी से क्लीन वीन मत करना, फूक मारो, छोटे छोटे डस्ट पार्टिकल्स होंगे तो ठीक है। तो इस तरह से जो है आपको चीज़ों को ध्यान में रखना है।
तो ये hard disk के अंदर यही चीज़ें होती है, बाकी कुछ नहीं होता है। तो इस तरह से आप अपने घर पे ही hard disk को रिपेयर कर सकते हो, ठीक है। मैंने आपको सारी चीज़ें डिटेल में बताई। अब एक लास्ट चीज़ बता दे रहा हूँ, आपका डेटा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा कीमती है, लेकिन आपको वो डेटा जो है आपका hard disk repair नहीं हो रहा है बहुत डिफरेंट डिफरेंट रीजंस की वजह से। तो आपको बस वो डिस्क को संभाल के रखना है। ये hard disk को खोलने के बाद ये डिस्क जो दिख रहा है, मैं क्लीन कर रहा हूँ ना इसको वैसे तो क्लीन भी नहीं करना चाहिए, हाथ ही नहीं लगाना चाहिए, लेकिन मैं आपको करके दिखा रहा हूँ। मैं अपना चश्मा पोंछता हूँ, उसी क्लॉथ से पोंछ रहा हूँ इसको, ठीक है। तो ये जो डिस्क होता है ना, ये डिस्क जो है वो संभाल के रखना है आपको। खाली इस डिस्क को रिप्लेस करना पड़ेगा। दूसरा आपको जो है सेम जीबी का आपको hard disk खरीद के इस डिस्क को उसके अंदर डाल सकते हो, या फिर उस हाँ सिंपल सा काम ये कर सकते हो, ये डिस्क उठाओ और वो नया वाले hard disk के अंदर डाल दो, उसका डिस्क हटा के, तो आपका डेटा पूरा रिकवर हो जाएगा। मतलब पूरा इन्फॉर्मेशन इस डिस्क के अंदर होती है। तो बहुत ज़्यादा इमरजेंसी है, आपका बिजनेस का डेटा वगैरह है, तो hard disk इस तरह से आप जो है रिकवर कर लोगे बहुत ईजिली। तो ये वीडियो था, वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना। कुछ आपको और भी कमेंट्स या फिर कुछ भी डाउट्स होंगे तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो। हर प्रॉब्लम का जो है सॉल्यूशन मैं फिक्स करने की कोशिश करता हूँ और आपकी हेल्प करने में हमेशा रेडी रहता हूँ। मुझे इंस्टा पे फॉलो कर लो, वहाँ पे आप मेरे से जो है पर्सनली बात भी कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में। Love you guys, good bye, take care.